तो इसकी आवाज़ से देखिए लग रहा है कि ये कितने क्रिस्पी बने हुए हैं और इन्हें ना हम उबालेंगे, ना इन्हें हम धूप में सुखाएँगे। ऐसे ही हम चिप्स बना के तैयार करेंगे जो मार्केट में अंकल चिप्स मिलते हैं, बिल्कुल उसी टाइप के ये चिप्स बन के तैयार होंगे। हेलो दोस्तों, Kavya kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे चिप्स, बिल्कुल मार्केट जैसे अंकल चिप्स बनाएँगे, तो जिसे ना हम धूप में सुखाने का झंझट है और ना इसे हम बॉयल करेंगे, बिल्कुल ऐसे ही बनाएँगे बहुत ही आसान तरीके से और बहुत जल्दी बन जाने वाली ये रेसिपी है। तो इसके लिए देखिए हमने ये कुछ आलू लिए हैं, तो आलू को हमने अच्छे से पहले धुल लिया है ताकि इसमें मिट्टी वगैरह न रह जाए। उसके बाद इस आलू को हम पर छील लेंगे अच्छे से। तो इसको हम पीलर से छील लें, आप चाकू की सहायता से भी, तो आप चाकू की सहायता भी छील सकती हैं, जिससे आपको आसान लगे आप उससे सारे आलू छील सकती हैं। तो देखिए सारे आलू हमने छील लिए हैं और इसको हम धुल लेंगे। तो देखिए धुल करके इसको हमने एक बाउल में पानी, दो बाउलों में पानी लिया है, जिसमें हमने एक बाउल में आलू रखेंगे, उसमें भी हमने पानी ले रखा है ताकि आलू काले ना पड़े। एक बाउल में हमने जिसमें चिप्स कट करेंगे उसमें भी हमने पानी लिया है ताकि आलू जो चिप्स हम कट करें वो भी काले ना पड़े, क्योंकि अगर हम ऐसे ही चिप्स कट करेंगे तो काले पड़ जाएँगे। तो देखिए हमने चिप्स कट लिया, उससे हम इस टाइप से चिप्स कट कर देंगे। तो ये जो कटर है इससे आप बात करते रहिए और चिप्स कट करते रहिए, कोई हाथ कटने का भी डर नहीं होता। और देखिए एकदम साइज़ से और पतले से चिप्स कट के तैयार हो गए हैं। तो ये सारे आलू के चिप्स कट के तैयार हो गए हैं, एकदम बराबर से देखिए कटे हुए हैं, एकदम पतले से कटे हुए हैं। तो इनको अब हम अच्छे से पहले धुल लेंगे ताकि इसमें स्टार्च बिल्कुल भी ना रह जाए। अगर स्टार्च रहेगा तो ये आलू चिपकेंगे तो उससे चिप्स अच्छे भी नहीं बनेंगे। तो इसको हम दो से तीन पानी में धुलेंगे, जब तक कि इसमें स्टार्च नहीं निकल जा रहा तब तक हम इसे धुल लेंगे। तो इसको हम दो से तीन पानी में पहले अच्छे से धुल लेंगे ताकि इसमें जितना भी स्टार्च है वो निकल जाना चाहिए। तो देखिए ये दो से तीन पानी में हमने धुल लिया है, अब इसका सारा स्टार्च निकल गया है। तो अब हम इसको धुल करके एक छन्नी में रख देंगे ताकि इसका जो पानी है छन जाए। तो इस टाइप से हम देखिए छन्नी में रख दिए हैं। अब देखिए एक हमने कॉटन का कपड़ा लिया है, इसे हमने किचन टॉप पे फैला दिया है और इस पर हमने जितने चिप्स हैं इनको एक एक करके फैला देंगे। तो ये दो से तीन मिनट में ही आराम से सूख जाते हैं, बहुत टाइम नहीं लगता इनको सूखने में। अगर बहुत जल्दी है तो आप किचन जो ये हमने कॉटन का कपड़ा लिया या किचन टॉवल हो उससे आप इसे अच्छे से पोंछ के सुखा सकती हैं ताकि इसमें पानी बिल्कुल भी ना रहे। तो देखिए इस टाइप से हमने सारे चिप्स इस पर फैला दिए हैं और कुछ चिप्स जो है वो उसको हम न्यूज़पेपर पे भी फैला दे रहे हैं, क्योंकि न्यूज़पेपर पे क्या होता है पानी जल्दी सोख लेता है। तो इस टाइप से देखिए करके हमने डाइनिंग टेबल पे भी सारे चिप्स फैला दिए हैं। तो ये दो मिनट में ही देखिए, दो मिनट भी नहीं हुआ है और अच्छे से चिप्स सूख गए क्योंकि गर्मी काफ़ी ज़्यादा पड़ रही है। तो इस टाइप से तो देखिए जितने भी चिप्स हैं अब इनको हम उठा करके एक प्लेट में रख लेंगे।
उसके बाद हमने देखिए इसमें वनस्पति ऑयल लिया कढ़ाई में। आप इसमें रिफाइंड ऑयल भी ले सकती है, देसी घी जो भी आप व्रत में खाती हो उसमें आप फ्राई कर सकती हैं। तो देखिए एक एक करके हम इनको फ्राई कर लेंगे। आप इकट्ठे डालिए एक एक, बिल्कुल भी ये चिपकेंगे नहीं, क्योंकि इससे हमने इसमें जितना भी स्टार्च था उसका, उसको हमने निकाल दिया है। उसके बाद इसको जो हमने सुखा लिया, सुखाना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर गीले रहेंगे, आप फ्राई करेंगे तो ये जो इसके छिट्टे हैं वो आपके ऊपर पड़ सकते हो, तो उससे आप जलने का भी डर होता है। तो इसलिए हमने इसका पानी अच्छे से सुखा दिया है। और उसके बाद हम इसको फ्राई कर लिए देखिए, और इसको मीडियम फ्लेम पे हम फ्राई करेंगे, बहुत हाई फ्लेम पे नहीं फ्राई करेंगे वरना ये जल जाएँगे काफ़ी, क्योंकि पतले भी काफ़ी बने हुए हैं। तो इस टाइप से करके देखिए हमने ये एक बैच बना लिया है। बाकी हम जितने भी बना लेंगे तो देखिए दूसरा बैच भी हम आपको डाल के दिखा रहे हैं कि ये इकट्ठे भी आप एक एक करके डालिए या इकट्ठे डालिए, ये बिल्कुल भी चिपकेंगे नहीं और बहुत आसानी से देखिए बन जा रहे हैं। और ये आप तुरंत बना के इन्हें खा सकती हैं या बच्चों को आप बना करके इस टाइप से दे सकती हैं, उसमें भी कोई टाइम नहीं लगता है। और या आप व्रत में बनाइए तो इसको हम व्रत के लिए ही बना रहे हैं। तो इस टाइप से करके देखिए जितने भी चिप्स हैं हमने बना बना लिए हैं। और इसको हम एक एक कर जितना भी है इसको हम छन्नी में छान लेंगे। उसके बाद इसको हम नैपकिन पेपर पे रख देंगे ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। आप इस टाइप से चिप्स बना करके घर में ही बच्चों को आसानी से दे सकती हैं। अब आप इसमें चाट मसाला भी मिक्स कर सकती, पर हम व्रत के लिए बना रहे हैं तो इसमें हमने लाल मिर्च पाउडर थोड़ी सी ली और थोड़ा सा हमने सेंधा नमक लिया है। उसके बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप इसे चाय के साथ में खाइए, बहुत बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। और इसकी आवाज़ से आपको लग रहा होगा कि कितने क्रिस्पी बने हुए। देखिए हम आपको तोड़ करके भी दिखा रहे हैं। तो आप इन्हें स्टोर करके भी एक महीने तक रख सकती हैं, ख़राब नहीं होते बिल्कुल भी ये। तो देखिए बनाने में भी बहुत टाइम नहीं लगा है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं। आप अपने अनुभव भी हमसे ज़रूर शेयर करें।